बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति Vastu ka Sach सिर्फ कमल नंदलाल के साथ में। तभी तो आपसे कहता हूं astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमल नंदलाल तो ये कहता ही है कि भाई शेयर तो बनता है। आपका एक शेयर मित्र बहुत बड़ा काम करता है, बड़े पुण्य का काम करता है, किसी के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को मिटाता है आपका एक शेयर। किसी के जीवन में सुख, समृद्धि और सौभाग्य लेकर आता है आपका एक शेयर। इसलिए शेयर तो बनता है, कमल नंदलाल यही कहता है। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं, मेरी सर्विसेज लेना चाहते हैं, अपने घर का वास्तु दिखाना चाहते हैं, फैक्ट्री का वास्तु दिखाना चाहते हैं, या अपने शॉप का वास्तु दिखाना चाहते हैं, अपनी कुंडली रीड करवाना चाहते हैं, horoscope की इंटरप्रिटेशन करवाना चाहते हैं, या किसी प्रॉब्लम में है जिसका सोल्यूशन चाहते हैं, सीधा आ जाइए हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर। मेरे प्रोफाइल को सिलेक्ट कीजिए, अपनी सर्विसेज सेलेक्ट कीजिए और सीधा कॉल मिला लीजिए मुझे। मैं आपके कॉल का इंतज़ार कर रहा हूं। तो चलिए अब Vastu ka Sach में बढ़ते हैं एक कदम आगे और डिस्कस करते हैं वास्तु के खास विषय पर। मित्रों, आज हम बहुत ही खास चीज़ डिस्कस करने वाले हैं, रंगोत्सव, होली। और होली जो खेलने वाली होती है उस दिन विशेष तौर से हम अपने घर में रंगोलियां बनाते हैं, घर में साफ सफाई भी करते हैं और फिर से उसे गंदा करते हैं रंग से, गुलाल से। कारण क्या है? क्योंकि इस पर्व को धूली वंदन कहा गया है। ये धूल से खेलने का पर्व है। इसे रंगोत्सव भी कहा गया है क्योंकि ये रंगों से खेलने का पर्व है। होली एक ऐसा स्पेशल पर्व है जब पांचों तत्व एक साथ समाहित हो जाते हैं। आप खुद सोचिए, पूर्णिमा का दिन है, चंद्रमा अपने पूरे समावेश पे है। इसमें हम जल तत्व को बढ़ा रहे हैं रंग वाली होली खेलकर, नंबर एक। दूसरी बात, इस समय पर हम धूल को उड़ा रहे हैं, यानी कि पृथ्वी तत्व को भी हम उड़ा रहे हैं। कलर वाली होली जब हम पानी से खेलते हैं, वो गुलाल वाली जब हम होली खेलते हैं तो हम धूल को उड़ा रहे हैं, दो तत्व। हम अग्नि जला रहे हैं, तीसरा तत्व। चौथा तत्व, हम विशेष रूप से वायु को देखते हैं। अब आपको यह भी बता दूं, होली की जो लौ होती है ना, जब होली जल रही होती है तो उसकी अग्नि की लौ किस तरफ जा रही है वास्तु के अनुसार ये बहुत निर्भर करती है। अगर पूर्व की तरफ जाए तो सरकार खुश रहती है, जनता खुश रहती है। पश्चिम की तरफ जाए तो सामान्य रहती है। दक्षिण की तरफ जाए तो अग्नि का भय रहता है।
जनता को प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाती हैं। और विशेष रूप से अगर मूलतः अगर ये उत्तर की तरफ जाए तो विशेष रूप से प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है देश और दुनिया के लिए, क्योंकि वर्षा का आगमन शुरू हो जाता है। तो इसलिए ये पंचतत्व का पर्व है और ऐसे में विशेष तौर से ये जो समय है, ये जो पर्व है, ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा खास माना जाता है। और हमारा जो विषय है वो ये है कि हम रंगों की जो बनी हुई रंगोली है उसको कैसे सजाएं, उसको विशेष तौर से किस दिशा में सजाएं ताकि घर में लक्ष्मी का प्रवेश हो। देखिए, एक विशेष तौर से इस चीज़ को समझा जाना चाहिए। लक्ष्मी के आगमन की दिशा, लक्ष्मी के आवागमन की दिशा दक्षिण को माना गया है। मूलतः होली की तरह ही लक्ष्मी भी, दीपावली की तरह ही लक्ष्मी होली पर भी प्रवेश करती हैं। ऐसे में घर की दो दिशाएं बहुत ही खास मानी जाती हैं, उत्तर और दक्षिण। मैंने कहा होलिका की जो लौ होती है वो बहुत मैटर करती है। पूर्व और पश्चिम की तरफ तो अच्छी रहती है, लेकिन जब ये कभी उत्तर की तरफ और दक्षिण की तरफ आ जाए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है। मूलतः घर में अगर रंगोली बनाई जाती है तो उसके दो ही साइड्स हैं, या तो उत्तर या फिर दक्षिण। और विशेष तौर से लक्ष्मी का समावेश इसी प्रकार से किया जाता है ताकि लक्ष्मी का जो प्रवेश हो वो दक्षिण से हो और उत्तर से वो बाहर जा ना पाए। ऐसे में घर की उत्तर और दक्षिण दिशा दोनों दिशाओं के अंदर रंगोली बनानी चाहिए। और विशेष तौर से आपको बता दूं कि अगर आपके घर का जो मुख है वो जिस दिशा में है, रंगोली उसी तरफ मनाई जानी चाहिए विशेष तौर से। देखिए, अगर आपका घर ईस्ट फेसिंग है तो मुख्य दरवाजे पर आपको ध्यान रखें, अंडाकार डिज़ाइन की रंगोली बनाइए। और विशेष तौर से घर के अंदर भी उत्तर और दक्षिण में तो रंगोली कॉमन है, बनानी ही चाहिए। और विशेष तौर से इसमें लाल रंग का प्रयोग या सुनहरी रंग का प्रयोग किया जाता है। अगर आपका घर उत्तरमुखी है तो आपको रंगोली लहरदार, लहराती हुई बनानी चाहिए। इसे पीले हरे कलर से बनाना चाहिए और विशेष तौर से इसके बीच में एक लोटा जल का ज़रूर रखना चाहिए रंगोली के सेंटर में बिल्कुल। अगर आपका घर आयताकार हो, दक्षिणमुखी हो, तो विशेष तौर से आपको आयातकार रंगोली बनानी चाहिए और विशेष तौर से दक्षिण पूर्व दिशा में घर में जो त्रिकोण है उस आकार की रंगोली बनाएं और विशेष तौर से लाल गहरी नारंगी रंग की आप रंगोली बना सकते हैं। अब बताता हूँ आपको पश्चिम मुखी जो घर हैं उनके लिए कैसी रंगोली बनाएं। तो ऐसे में गोलाकार रंगोली बनाएं या फिर पंचकोण पेंटागन आकार की रंगोली बनाएं और विशेष तौर से इस दिशा में आसमानी कलर, सुनहरे, सफ़ेद तथा भूरे रंग के हल्के रंगों का प्रयोग आप कर सकते हैं। तो विशेष तौर से मैंने आपको बताया कि घर में दो रंगोली तो हंड्रेड परसेंट बनाएं उत्तर और दक्षिण में, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपका घर किस मुखी है, उस अनुसार से लक्ष्मी का प्रवेश किस दिशा में आप करवाएं। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी Vastu ka Sach में, जहां हम करेंगे वास्तु के माध्यम से आपकी समस्या का समाधान और बताएंगे वास्तु के एथिकल कोड कंडक्ट बुक्स यानी कि वास्तु के शास्त्र के अनुसार कैसा हो आपका घर, कैसा हो आपका व्यवसाय स्थल इत्यादि इत्यादि। वास्तु के कुछ ऐसे टिप्स आपको देंगे जो आपके जीवन में सकारात्मकता लेकर आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जाने से पहले आपको ज़रूर कहूँगा कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर तो ज़रूर बनता है। कमल नंदलाल यही कहता है, शेयर करें पुण्य कमाएं। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी कोई सेवाएं लेना चाहते हैं, अपने घर, इंडस्ट्री, दुकान, फैक्ट्री का वास्तु दिखाना चाहते हैं, या अपनी कुंडली रीड करवाना चाहते हैं, या किसी समस्या में फंसे हुए हैं जिसका समाधान चाहते हैं, तो पता क्या है, सीधा मोबाइल अपने ब्राउज़र पे या अपने लैपटॉप से हमारी वेबसाइट पर आइए, W W W dot astro tak dot com पर सीधा मेरे प्रोफाइल में जाइए और सर्विसेज को सेलेक्ट करके कॉल मिला लीजिए। मैं आपके कॉल का इंतज़ार कर रहा हूँ। इजाज़त दीजिए आप अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ कि आने वाला जो कल है ना हमारा, वो आज से कुछ बेहतर हो। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।